हाय, कैसे हैं आप सभी लोग? सभी वीएलईज़ को, जितने भी सीएससी वीएलईज़ हैं और जो यूसीएल में काम कर रहे हैं, उन सबको थोड़ा इन बातों को ध्यान रखने की ज़रूरत है कि यूसीएल में अगर हम वर्क कर रहे हैं तो हमें कुछ सावधानियाँ भी बरतनी पड़ेगी, बिकॉज बहुत सारे ऐसे यूसीएल सिस्टम थे जो वर्क पहले भी हो रहे थे और कुछ टाइम बाद वो सेंटर क्लोज हो गया था या यूँ कहें सस्पेंड हो गया था, ब्लैक लिस्टेड हो गए थे, या किसी का सेंटर किसी रीज़न से, डॉक्यूमेंटेशन से, बहुत सारे ऐसे रीजंस थे। तो ये कन्फ्यूज़न होता है और जितने भी वीएलईज़ ब्रदर्स हैं जो ऑल इंडिया वर्क कर रहे हैं, वो सभी वीएलईज़ को जिनका भी यूसीएल सीएससी के थ्रू वर्क हो रहा है, उसमें कुछ ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसे जान लेना ज़रूरी है। सो लेट्स स्टार्ट, चलिए और जानते हैं। सो, बड़ों को नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, हाय हेलो एंड छोटों को दुआ और बहुत सारा प्यार। तो स्टार्ट करें और जानते हैं इसके बारे में कि अभी जो रिसेंटली आधार यूसीएल का मेल आया है सीएससी की तरफ से, उसमें क्या-क्या ऐसे पॉइंट्स हैं जिसे हमें सबको जानने की ज़रूरत है और उसको फॉलो स्ट्रिक्टली करना पड़ेगा, ताकि जैसे पिछले और भी वीएलईज़ के यूसीएल सेंटर बंद हुए हैं उस तरीके से आपका यूसीएल सेंटर बंद ना हो, क्योंकि सही तरीके से और सभी निर्देशों को पालन करते हुए सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को फॉलो करेंगे तो आपका यूसीएल सेंटर लंबे समय के लिए और आप अच्छे से काम कर पाएंगे। ठीक है, तो अभी देख लेते हैं कि मेल क्या हुआ और उसको समझते हैं इसके बारे में कि मेल का जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो है क्या। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे रश्मि मिश्रा जी हैं जो सीएससी की तरफ से मेल करती हैं, ऑलमोस्ट सभी यूसीएल्स को वही ज़्यादातर मेल करती हैं और जितने भी नोटिफिकेशन है वही उनको करती हैं। तो सबसे पहले रश्मि मिश्रा जी को हम सभी वीएलईज़ की तरफ से, ऑल इंडिया वीएलईज़ की तरफ से थैंक यू सो मच, जो इन सभी चीज़ों से लिए हमें अवगत कराती हैं, हम सभी वीएलईज़ को अवगत कराती हैं और वो सारे वीएलईज़ को इन्फॉर्म करती हैं। तो ये किसी वीएलईज़ के पास मेल गया था, वीएलई ने शेयर किया हुआ है वो, ताकि आप सभी तक शेयर किया जाए और उसके बारे में इंफॉर्मेशन के साथ और इन्फॉर्मेटिक नॉलेज के साथ आप सभी तक शेयर किया जाए। ओके, तो इसमें कुछ बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो बड़े ध्यानपूर्वक आप लोगों को समझने की ज़रूरत है और इसको फॉलो भी स्ट्रिक्टली करना पड़ेगा, राइट। तो बड़े ध्यान से आपको समझना है, एक एक पॉइंट्स को आप ध्यान से समझेंगे। तो जो मेल आया है वो आज ही की डेट में 26 फैब 2022 आज का टाइम है और इसमें आया है यूसीएल सेवा के बारे में सबसे महत्वपूर्ण निर्देश। और ये मेल शेषी मिश्रा जी हैं जो सीएससी की तरफ से आती हैं। ये सारे जो यूसीएल से ऑलमोस्ट सभी मेल और क्रेडेंशियल से रिगार्डिंग और स्टैटिक आईपी से रिगार्डिंग हमारी रश्मि मिश्रा जी ही देखती हैं। ओके, तो अभी यहाँ पे इन्होंने मेल में मेंशन किया है वीएलईज़ ब्रदर्स को, प्रिय वीएलई, यानी कि जो भी यूसीएल में वर्क कर रहे हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास मेल नहीं आए, अगर आप यूसीएल में वर्क करते हो तो ये आपके लिए वीडियोस काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होने वाली है। ओके,
तो आधार यूसीएल पर काम करते समय कृपया निम्नलिखित बिंदुओं का पालन करें, इसे ध्यानपूर्वक पढ़ें और निर्देशों को, शर्तों को पूर्णतः पालन करें। तो इसमें सबसे फर्स्ट पॉइंट लिखा गया है कि सीएससी बीसी चल, जो भी आप सीएससी बैंक बीसी हैं, चाहे वो एचडीएफसी के थ्रू, चाहे सीएससी बैंक बीसी हैं या आईसीआईसीआई बैंक बीसी हैं, या आपके एरिया के अकॉर्डिंग टू जो भी सीएससी के तरफ से जो भी बैंक बीसी आपको अलॉट किया गया है, ऑन बोर्डिंग या एक्टिव किया गया है, उसके अकॉर्डिंग। तो फर्स्ट पॉइंट, सीएससी बीसी द्वारा चलाए जा रहे Aadhaar online demographic update centre में रेट चार्ट बाहर और अंदर भी दोनों जगह होना चाहिए। इसका कहने का मतलब है, फर्स्ट पॉइंट को सबसे इंपॉर्टेंटली आपको समझ लेने की ज़रूरत है जो ये पॉइंट्स को बताया जा रहा है। इसमें ये कि सीएससी बैंक बीसी के द्वारा ही, जैसे आप सभी को पता है कि सीएससी ई गवर्नेंस हमारा रजिस्टर्ड है, यानी वीएलईज के लिए रजिस्टर्ड है, और CSC bank BC as a enrolment agency है, ठीक है, ध्यान रखें, करेक्ट इन द point. तो पहले जो सीएससी के ई गवर्नेंस के थ्रू जो वर्क हो रहे थे, हम बात करें आधार के लिए, आधार सेंटर या यूसीएल के लिए, तो वो पहले CSC e governance as a registrar and CSC SP भी हमारा उस टाइम इनरोलमेंट एजेंसी होता था। तो अभी क्या है, रजिस्टर्ड आपका CSC e governance as a same है, बट आपका इनरोलमेंट एजेंसी है वो सीएससी बैंक पीसी है, ऑलमोस्ट सभी जो यूसीएल में काम कर रहे हैं आधार अपडेट क्लाइंट में, तो उनके लिए, ठीक है, जो डेमोग्राफिक अपडेट सेंटर्स वगैरह यूज़ कर रहे हैं उनके लिए स्पेशली है। तो उसमें समझाया गया है फर्स्ट पॉइंट को लिए। देखिए एक और चीज़ कि वीडियो में मैं कोशिश करता हूँ, मैं ट्राई करता हूँ कि मैं और अच्छी तरीके से आप लोगों को एक्सप्लेन करके समझा के, ताकि उसके अलग-अलग वे में अच्छी तरीके से समझा के अंडरस्टैंड होके। बट अगर सिर्फ मुझे पढ़ना हो तो ऑलमोस्ट ये एक मिनट का टाइम लगता है कि पढ़ के आपको सुना देना और एक मिनट की वीडियो हुई, खत्म हो गया। बट नहीं, आप वीडियो को स्किप ना करें, एकदम एक एक चीज़ को पॉइंट को अच्छे से समझ लें, क्योंकि अगर आपने देर की तो शायद हो सकता है कि जो पहले UCL Aadhaar centre VLEs work कर रहे थे उनमें शायद जिस तरीके से उन्होंने गलतियां की हैं कि उनको पता नहीं था और वो गलतियां करने के बाद उनके मशीन इनएक्टिव हो गए थे। तो वो गलती आपको नहीं करनी है, सावधानी रखना है और समझदारी रखना है। तो फर्स्ट पॉइंट के बारे में था कि अगर सीएससी बैंक बीसी के द्वारा जो आपके आधार डेमोग्राफिक सेंटर चलाया जा रहा है यूसीएल का, उसमें क्या है रेट चार्ट। रेट चार्ट का मतलब आप सभी को मेल आया होगा और इस तरीके से, चलिए अभी इसी पॉइंट के बारे में समझाना होगा, तो आपको इस तरह से एक रेट चार्ट, रेट चार्ट दे दिया जाता है और उस रेट चार्ट को आपको ईजिली इस तरीके से देखना होता है। भाई आप देख सकते हैं ये इस तरीके से है। तो ये जिन भी वीएलईज के पास आया तो service rate chart to be display inside the update centre, inside and outside दोनों तरफ करना है। इनमें सिर्फ इन्होंने
ये नहीं बोला है। तो इसको ध्यान रखना है आपको ना, एक, एक ए फोर प्रिंट पे इसको कलर्ड ब्लैक एंड व्हाइट जैसे आप चाहें वैसे कर सकते हैं। और यहाँ पे सिर्फ यूसीएल के अंदर यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है Aadhaar charges for Aadhaar services and only demographic update, है ना। हो सकता है कि रेजिडेंट आपके पास एक बार में ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट करा सकता है, जैसे वो चाहे तो वो नंबर भी करा सकता है, ईमेल आईडी भी करा सकता है, नेम भी करा सकता है, डेट ऑफ बर्थ भी करा सकता है, एड्रेस भी करा सकता है। यानी कि डेमोग्राफी के मल्टीपल्स ऑफ चेंजेस अपडेटेड हैं वो एक टाइम में करा सकता है। तो आप उसके डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हैं तो आप एक साथ उसे कर सकते हैं, तो ओनली डेमोग्राफिक अपडेट के लिए, ठीक है। तो ये रेट चार्ट आपको मेल में आए तो इस रेट चार्ट का एक प्रिंट आउट निकाल के ए फोर साइड में आप दो प्रिंट आउट निकालें, एक आप ऐसी जगह सेंटर के इनसाइड में लगाएँ जब भी कस्टमर आपके पास फेस टू फेस बात करे या आपसे आपके, आपके सेंटर पे आके विजिट करे अंदर की तरफ इंटरनल, तो वहाँ सेंटर के इंटरनली में आपको दिखना चाहिए, कस्टमर का व्यू पे जाना चाहिए कि हाँ ये चार्ट बोर्ड पे लगा है और ये प्राइजेस ये अकॉर्डिंग टू दिस है। ओके, अब स्टार्ट करते हैं एक एक पॉइंट, बड़े प्यार से इस वीडियो पे बने रहना है। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक ज़रूर करते हैं। सेकेंड पॉइंट पे आते हैं कि पंजीकृत सीएससी बीसी केंद्र पर ही यूसीएल को कार्य करना है, अन्य किसी जगह पर जाने पर सेंटर निरस्त कर दिया जाएगा। तो सेकेंड पॉइंट को भी समझ लेते हैं, है ना। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे ध्यान रखना है कि बहुत सारे वीएलई थोड़ी ये गलतियां कर देते हैं कि उनका सीएससी जो है रजिस्टर्ड है वो कहीं और पे चला कहीं और है, ऐसा नहीं करना है, है ना। क्योंकि आपका जीपीएस सिस्टम लगा है ना, वो ट्रैक होता रहता है कि आप कहाँ जा रहे हो, कितने मिनट की डिस्टेंस की दूरी हुई है। तो अगर आपका ऑफिस है और आप दो चीज़ें करते हो जीपीएस के अंदर, मॉर्निंग में आप जब जीपीएस मैप करते हो तो सेंटर से बाहर, क्योंकि मैं हर अपनी वीडियो में बोलता हूँ जो भी यूजीआर एटी सिक्स जीपीएस यूज़ कर रहे हैं, जिन्होंने वीएलईज ने हमारे चैनल के थ्रू बाय किया था, हमारे SureEase टीम के थ्रू बाय किया था, तो उनके लिए वो जब भी सेंटर में है तो इंटर अंदर, अंदर बैठ के सेंटर के अंदर उसको मैप नहीं करना है, सेंटर से थोड़ा बाहर आ जाना है जहाँ पे स्काई बिल्कुल ओपन हो, कोई शैडो ना हो, छाया ना हो, कोई छत इस तरह से ना हो, तो ईजिली वहाँ पे आके आपको उसको मैप करना होता था, ठीक है। तो यहाँ पे वही लिखा गया है कि अगर आपने सीएससी बैंक बीसी जो आपका सीएससी सेंटर रजिस्टर्ड है और आपने जो सीएससी सेंटर का रजिस्ट्रेशन का जो एड्रेस है आपके सीएससी का सेंटर का, और आपने यूसीएल के फॉर्म में जब आपने कंसेंट फॉर्म फिल किया था तो उसमें जो चीज़ें आपने डाली है वो कोई भी मिस्टेक नहीं होना चाहिए। बहुत सारे वीएलईज क्या करते हैं, यूसीएल वाले फॉर्म के अंदर थोड़ी गलती कर देते हैं, तो इसलिए ध्यान रखना है जो आपका लैटिट्यूड लैंगिट्यूड जो भी आपके, अ, सीएससी का रजिस्ट्रेशन वाले जो माई अकाउंट वाले पोर्टल पे होता है, जो भी वीएलई हैं उनको पता है, तो वहाँ पे जब आप लॉग, एक तो डिजिटल सेवा पोर्टल आप लॉगिन करते हो और एक होता है सीएससी, तो register dot C S C dot G O V dot I N, ये आप करोगे तो राइट साइड में आपको दिखता है। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, ये सेकंड पॉइंट पे रोकना चाहूँगा, थोड़ा सा आप लोगों को क्लियर कर दूंगा।
मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ ताकि आपको समझ में आ सके, उसको गलती मत करें। अब ये देखें, एक फर्स्ट ये जो मैं आपको बता रहा था, मैं इसी के बारे में बता रहा। आप देख रहे हो register dot C S C dot G O V dot in, एक डिजिटल सेवा पोर्टल होता है, वो अलग होता है जो वीएलईज लॉगिन करते हैं, और यहाँ से वो होता है जब आप अपने खुद के अकाउंट में लॉगिन कर सकते हो। यहाँ पे माई अकाउंट होता है, यहाँ से जाके आप अपनी सी एस सी I D डाल के फिंगरप्रिंट या आईडी से स्कैन करके कैप्चर डाल के आप इसे कर लेते हो। तो उसके अंदर जो एड्रेस आपने मेंशन किया हुआ है ना, अगर नहीं है तो आप लोग जाके ज़रूर इसको चेकआउट कर लेना, उसमें आपके एड्रेस क्या मेंशन है। जो भी आपके एड्रेस मेंशन है, तो जो भी आप यूसीएल के लिए फॉर्म भर रहे हैं या जो अपडेशन कर रहे हैं, तो उसको ध्यान रहे कि आपका वही शो करना चाहिए। और जब यूसीएल में आप लॉगिन करते हो मॉर्निंग के अंदर और आपका सेंटर्स का या फर्स्ट टाइम जब आप यूसीएल में उसको सिंक करते हो ऑपरेटर सिंक लॉगिन से पहले, तो उसको ध्यान रखना है कि उसमें ना एग्जैक्ट वही एड्रेस करना चाहिए। सिर्फ एक चीज़ और इंपॉर्टेंट ध्यान है कि उसमें लैंगिट्यूड और लैटिट्यूड को मिस्टेक नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो रिकॉर्डेड एज ए सीएससी के पास है और वही रिकॉर्डेड यूसीएल यानी कि आधार डिपार्टमेंट के पास। तो ये इस तरह से मिस्टेक नहीं होना चाहिए कि आपका सीएससी सेंटर कहीं और रजिस्टर्ड है, यूज़ कहीं और कर रहे हो, चाहे भले ही वो 20-50 मीटर की दूरी पे क्यों ना हो, बट ऐसा नहीं करना है। जो आपका सीएससी का रजिस्टर्ड है वहाँ पे बैनर पोस्टर सब अच्छे तरीके से लगाएं, अंदर और बाहर दोनों तरफ चार्ट बोर्ड पे प्राइजेस जो भी दिखाया गया वो आपको मेंशन कर देने हैं, ठीक है। तो आपको दूसरी जगह नहीं चलाना है, ये एकदम से ध्यान रख लेना। अब आते हैं हम थर्ड पॉइंट पे। ऑपरेटर सिंक करते समय सेंटर का नाम CSC Aadhaar demographic update centre ही भरें, ठीक है। तो अभी मैं आपको कुछ और चीज़ें दिखा देता हूँ कि वीएलईज क्या-क्या ऐसी गलतियाँ करते हैं, क्या-क्या ऐसी चीज़ें हैं जो मिस्टेक करते हैं ना। तो अभी आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले यूआईडी की वेबसाइट पे चलते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे वीएलईज हैं जो स्पेशली फॉर हम लोग यूसीएल के लिए बात करेंगे तो उसमें कैसे सीसी यूसीएल में हैं, कई सारे लोग मिस्टेक करते हैं अपने सीसी का डिटेल्स डालने के अंदर। तो अभी हम लोग अ, मैं सिकंदराबाद बुलंदशहर का एक आसपास का मैं एरिया देख लेता हूँ। अभी हम लोग जो ट्राई कर रहे हैं अभी फॉर एग्जांपल, ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए एज ए एजुकेशन पर्पस, ताकि आपको अंडरस्टैंड हो सके कि किस तरीके से कैसे काम करना। अभी आप देख सकते हैं रजिस्टर्ड यहाँ पे कोई और है, रजिस्टर्ड ये भी कोई और है, यहाँ पे रजिस्टर्ड कोई और है, यहाँ पे रजिस्टर्ड कोई और है, यहाँ पे रजिस्टर्ड कोई। अब यहाँ हम रुकते हैं 5 ऑफ द पॉइंट, बड़ा ध्यान रखना है ना, यहाँ पे बहुत ध्यान रखना है, ओके। तो रजिस्टर्ड है, यहाँ पे इन्होंने लिखा है सीएससी गवर्नेंस, ये अपना यूसीएल का सिस्टम होता है जहाँ भी जिनके पास है। इन्होंने ये चीज़ें लिखी है CSC Aadhaar demographic updation centre. ये अपडेशन सेंटर नहीं करना है, अपडेट सेंटर करना है, updation not a updation, only update centre, ध्यान रखना है इसको, है ना, अपडेशन। तो इन्होंने जो चीज़ें लिखी हैं ये यूसीएल का भी आप देख सकते हो इनरोलमेंट यानी कि नया कुछ भी नहीं रहेगा और अपडेट इनका सिर्फ वर्क हो रहा है, ठीक है। लास्ट लॉगिन इनकी हुई है ट्वेंटी फोर ऑफ फैब को, ट्वेंटी फिफ्थ को सारे यूसीएल बंद थे तो इसलिए आपके नहीं हुए होंगे किसी का भी लॉगिन, ठीक है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं सीएससी डेमोग्राफिक अपडेट सेंटर, इन्होंने ये भी सिकंदराबाद बुलंदशहर से हैं, इन्होंने काफ़ी अच्छी चीज़ें मेंशन की है। तो कोशिश करना चाहिए, ट्राई करना चाहिए। पिछले वीडियो में भी ये ऑपरेटर सिंह के लिए अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करके आप जाके वो वीडियो को वॉच कर लें, उसमें देख लें, सब चीज़ आप कैपिटल डालें। तो इन्होंने ये वीडियो देख के काफ़ी अच्छे से फॉलो किया हुआ है। निशा जन सेवा केंद्र ये सिकंदराबाद बुलंदशहर में है और इन्होंने बहुत अच्छी तरीके से फिल किया हुआ है। तो इस तरीके से हमेशा फिल करना चाहिए। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखने है ना कि आपको सबसे पहले क्या होना चाहिए, CSC Aadhaar demographic update centre, यानी सबसे पहले आप जब ऑपरेटर सिंक करते हो, फर्स्ट टाइम अगर आप करते हो, अगर आप रेगुलर कर रहे हो तो मैं फर्स्ट टाइम की बात कर रहा हूँ, तो आप ध्यान रखो वहाँ पे सीएससी कैपिटल में ही लिखो CSC Aadhaar demographic update centre. इसका मतलब ये है कि आप बहुत सारे विलेज लिख देते हैं आधार सेवा केंद्र, आधार, वैसा नहीं लिखना है, आधार सुधार केंद्र नहीं लिखना है, उसको साफ साफ आप लिखें सीएससी का आधार डेमोग्राफिक अपडेट सेंटर है ये, या CSC online Aadhaar demographic update centre, ये चीज़ें आप डालें। पिछले वीडियो में भी हमने ये बताया था, बट अभी जो इनिशियली जो इनका मेल आया है उसके अकॉर्डिंग टू आपको अपडेट करने के लिए एज ए एजुकेशन पर्पज, ताकि जो वीएलईज हैं वो अच्छे से अंडरस्टैंड कर लगे, करके अपनी चीज़ों को प्रॉपर तरीके से फिल कर पाएँ, राइट। तो ये ध्यान रखना है, ये चीज़ें आपको करना है, ठीक है। और बहुत सारी और जगह कहीं मिस्टेक करते हैं, मैं आपको और भी कहीं एरिया का दिखा देता हूँ जहाँ पे कुछ वीएलईज जो हैं वो मिस्टेक करते हैं, राइट। अब यहाँ मैंने एक पिन कोड ऐसे ही डाला है देखने के लिए कि क्या होता है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे एक ये बिहार के अंदर वेस्ट चंपारण, रामनगर, यहाँ पे मैंने ऐसे पिन कोड डाल दिया है जल्दी, जो हमारे बहुत सारे वीएलईज जुड़े हुए हैं हमारे साथ, तो सो इसलिए उनका रिकॉर्डेड के अकॉर्डिंग टू मैं चेक कर रहा हूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग की वीएलई जो मेंबर है वो हमारे साथ बहुत सारे वीएलई जुड़े हुए हैं। ऑल इंडिया वीएलई हमारे साथ SureEase के साथ जुड़ के अच्छे से ट्रेंड होके काम अच्छे से कर रहे हैं वो, और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पे अभी देख सकते हैं सेकंड पॉइंट में यहाँ पे सीएससी गवर्नर, अभी इन्होंने जो लिखा है CSC Aadhaar demographic update centre, बिल्कुल सही लिखा है। इन्होंने जो आईसीआईसीआई बैंक बीसी लिखा है, आप कोशिश करें कि ये आईसीआईसीआई बैंक बीसी के साथ साथ अपना अपना खुद का जो आपका सीएससी सेंटर है ना, उसका भी नाम यहाँ पे ज़रूर लिखें। बहुत सारे लोग मिस्टेक करते हैं, ये नहीं करना है आपको, आपको ये ज़रूर लिखना है। आप भले लिख रहे हो आप ICICI bank BC is the get correct, सही है, आप आईसीआईसीआई बैंक बीसी के थ्रू हो और उसी के थ्रू आपका डेमोग्राफिक यूसीएल सिस्टम चल रहा है, राइट, करेक्ट। बट आपको यहाँ पे बीसी के आगे या इससे पहले या इसके बाद में आप ज़रूर मेंशन कर दो। जैसे मान के चलो पवन सीएससी केंद्र, पवन CSC सेंटर, आलोक सेवा केंद्र, कुछ भी जो आपके सेंटर पे मेन बोर्ड पे नाम लिखा है वो ज़रूर आप यहाँ पे मेंशन करें ताकि लोगों को इसके बारे में पता हो सके। तो ये ज़रूर ध्यान रखना, ये जो इंपॉर्टेंट है, ये सब वीडियो देख के ये बहुत टाइम पहले भी हमने एक बार अपडेट किया था कि आप उसमें सीएससी आधार, क्योंकि फर्स्ट टाइम जो वीडियो में बताया गया था उसके बाद हम लोगों ने अपडेट की थी, बीच में एक और वीडियो आया होगा कुछ टाइम पहले, उसमें हमने बता दिया था कि CSC Aadhaar demographic update centre ही लिख दो, बाकी सीएससी उसमें जो सेंटर नेम आएगा उसमें आपको ये लिख देना है। जब भी आप लॉगिन करोगे ऑपरेटर सिंक तो उसमें ध्यान से पढ़ लेना, जहां सेंटर नेम आएगा ना उसको अगर आपका गलत होगा, नहीं अपडेट है, तो आप ध्यान रखो यही कॉपी कर देना, CSC Aadhaar demographic update centre is the correct name. उसके बाद आएगा एड्रेस में, तो एड्रेस में आप डाल सकते हो आईसीआईसीआई बैंक बीसी, फिर अपने सेंटर का नाम जरूर डाल दो, या तो बैंक बीसी के पीछे या बैंक बीसी आईसीआईसीआई बैंक बीसी के आगे। तो आप इस तरीके से अगर आप एचडीएफसी बैंक बीसी हो तो भी डाल सकते हो। इससे क्या है, थोड़ा सा ईजी रहेगा कि आप बैंक बीसी के थ्रू भी काम कर रहे हो और ये भी कर रहे हो। इनका थोड़ा सा आधार, इनका जो आप देख सकते हो आधार डेमोग्राफिक अपडेट इंटर, ये थ्री पॉइंटेड में, तो इन्होंने थोड़ा इनकम्प्लीट है, इन्होंने विलेज का नाम तो डाल दिया पर शॉप आपका नियर बाई क्या है, यहाँ देखो इन्होंने नियर बाई लिख दिया है, ये बहुत अच्छी चीज़ है, नियर भगत सिंह चौक है ना, वेस्ट चंपारण। तो ऐसे लिख देंगे तो आपको बहुत अच्छा रहेगा, बहुत ईजी रहेगा और आप अच्छे से काम कर पाओगे। आपके पास जो कस्टमर बेस होगा वो रीच, अ, बहुत ईजिली हो पाएगा। वो रीच जब करेगा तो अगर आप आसपास नियर बाई ये लैंडमार्क लिखते हो तो कस्टमर जब भी आता है ना वो नियर बाई करके पूछ के आ जाता है। अगर आप सिर्फ ऐसे लिखते हो नॉर्मली जैसे इन्होंने लिख दिया है, अब ये, ये क्या है, कहाँ बंदा कैसे जाएगा, तो इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन रह जाता है। ओके, तो ध्यान रख लेना इस बात को। तो हमने ये समझ लिया, ऑपरेटर सिंक करते समय सेंटर का नाम CSC Aadhaar demographic update centre ही भरें, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है। तो अगर आपका अपडेट नहीं है तो आप जाके जब कल आप मॉर्निंग में या इस वीडियो को देखने के बाद जब आप नेक्स्ट डे कभी भी लॉगिन करो तो उसमें देख लेना, जहाँ पे सेंटर नेम लिख के आ रहा होगा वहाँ पे जाके आपको ये अपडेट सेंटर में ये वाला CSC Aadhaar demographic update centre भर देना है, राइट, ध्यान रख लेना है और इसको बड़े ध्यानपूर्वक एंट्री कर देनी है उसमें। यहाँ पे फोर्थ ऑफ पॉइंट में लिखा है यूआईडीआई या सीएससी एसपीबी टीम द्वारा वीएलई यूसीएल केंद्र का कभी भी दौरा किया जाएगा। अगर कोई भी दुर्व्यवहार करता हुआ पाया जाता है या आधार अपडेट के लिए अतिरिक्त शुल्क लेता है तो यूसीएल केंद्र और सीसीआईडी को तुरंत रद्द कर दिया जाएगा। इसका मतलब यही है कि जो टू ऑफ पॉइंट को समझाया गया था कि अपने सेंटर पे आप फर्स्ट ऑफ में कि रेट चार्ट वगैरह यहाँ पे देख रहे हैं, डेमोग्राफिक रेट चार्ट जो है आपका वो अंदर और बाहर दोनों तरफ होना चाहिए, तो ये ध्यान रख लेना है। तो आपको उसको रखना है कस्टमर के लिए एक जो भी वहाँ पे रूल एंड रेगुलेशन सीसी के थ्रू या यूआईडी के थ्रू बनाए गए हैं उसको आपको फॉलो करना है और स्ट्रिक्टली करना है, गलती नहीं करना है कुछ। आप लोग थोड़ी सी शैतानी कर देते हो जल्दी जल्दी के चक्कर में, भाई photo copy document colour print out लगा दिया, ऐसे नहीं करना है। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लो, ओरिजिनल स्कैन करो। वेरीफायर को इसीलिए सीसी के थ्रू से अपॉइंट किया जाता है कि वेरीफायर डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं ताकि वेरीफायर आपके पास रहेगा, उस डॉक्यूमेंट को ओरिजिनली वेरीफाई करके स्टैम्प साइन सिग्नेचर करके उसको अप्रूव करता है कि उसने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को वेरीफाई किया है, राइट। फिफ्थ ऑफ पॉइंट पे आते हैं, आधार अधिनियम 2016 के अनुसार संबंधित बीसीवीएलई के खिलाफ भी एफआईआर दर्ज की जाएगी।
यानी कि 2016 के जो नए कानून नियम बने हैं आधार में, उसके हिसाब से लिखा जाता है कि अगर जैसे कोई गलत काम करता है या किसी का फर्जी आधार बना दिया, इस तरह से बहुत सारे आए दिन न्यूज़ में आते रहते हैं। कुछ टाइम पहले गाज़ियाबाद में, कुछ टाइम पहले दादरी, ये एनसीआर की तरफ है, तो यहाँ कुछ टाइम पहले ऐसे बहुत सारे शिकायतें आती रहती हैं, बहुत सारे कंप्लेंट्स होते हैं। तो उसको ध्यान में रखते हुए वो एक एक्ट बन गया, एक कानून भी बन गया आधार से लिए। तो इस तरह से इस तरह से कोई भी चीज़ें ऐसी नहीं होनी चाहिए जो कि आपका आ, ये लीगल एज एक्शन लिया जा सके। ओके, एंड सिक्स ऑफ पॉइंट में लिखा है नवी नवीनतम U I D I O I O M U के अनुसार, यानी कि यू I D और जो सी सी के बीच जो साझेदारी हुई है, जो साइन हुए हैं, जो सिग्नेचर हुए हैं, जो एग्रीमेंट हुए हैं, जो हम बात करें कि काम का एक तरह से टेंडिंग या जो आपस में अंडरस्टैंडिंग हुई है, उनके बीच जो समझौते हुए हैं जो कामों को लेके कि, तो इसके अनुसार छः चार दो हज़ार इक्कीस ऐसे मामले में भ्रष्टाचार के प्रति पचास हज़ार से एक लाख रुपए का काटा जाना है। यानी कि अगर ऐसा कुछ पाया जाता है तो सीसी के जो अमाउंट्स में इतनी की डेबिट पेनल्टी या नोटिस की जानी होती है उनकी तरफ से। सेवन्थ हम पॉइंट में लिखा है सिर्फ ओरिजिनल दस्तावेज पर ही कार्य करें, यानी कि ये बात बहुत ध्यान से आपको समझना है कि हर एक वीडियो में SureEase टीम आपको ये ज़रूर बताती है कि आप जब भी कोई डॉक्यूमेंट स्कैन करते हो, so just you need to only original document, आपको सिर्फ document, you should only original document will be accepted, कोई दूसरा डॉक्यूमेंट आपको नहीं लेना। अगर कोई कस्टमर आपके पास आता है, बोलता है कि मैं व्हाट्सअप पे आपको दे रहा हूँ, मैं आपको मेल कर देता हूँ, मैं आपको ऐसे मैं आपको शो करा देता हूँ मोबाइल में और आप उसका कलर प्रिंट आउट निकाल दो, तो नहीं, आपको ऐसे नहीं करना है। यही गलती हमारे वीएलईज ने बहुत सारी गलतियाँ की हैं, बहुत सारे वीएलईज की मशीन बंद हो गए। तो ये ध्यान रख लेना है, अगर आपका थोड़ा भी डॉक्यूमेंट्स में, ये डॉक्यूमेंट एरर है, इसी को बोलते हैं डॉक्यूमेंट एरर और कुछ नहीं बोलते। जब आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं लगाते हो तो स्कैन पे स्कैनर करते हो ना, तो वो जो डिपार्टमेंट बैठी हुई है वो सिर्फ आपके यूसीएल के ही डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई नहीं कर रही है, वो आप जैसे बहुत सारे वीएलईज के डॉक्यूमेंट्स से वेरीफाई कर रही है। जितने भी यूसीएल में आधार में अपडेशन कर रहे हैं आपके स्टेट टीम, वो सब उसको पहले देखती है डॉक्यूमेंट क्या लगाया, तभी तो अप्रूवल होता है भाई। देखता है, चेक करता है अगला बंदा कि उसमें क्या है, जो भी वहाँ अधिकारी ऑफिसर, जो भी स्टाफ, जो भी एम्प्लॉई है, जो भी उसके लिए कंसर्न पर्सन वहाँ पे बैठा होता है, वो आपके डॉक्यूमेंट्स जो आपने अटैच की हुई है उसको वेरीफाई करता है, चेक करता है, है जेन्युइन नहीं है, ठीक है। तो पहले जैसा आधार नहीं रहा है, अभी के आधार में टाइम टू टाइम चेंजेस होते रहते हैं ना, तो उसको बहुत फॉलो करना है। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ही सिर्फ, हाँ, ओरिजिनल का मतलब क्या, आपके सेंटर पे आता है कोई तो ओरिजिनल हैंड हाथ में आपको मिलना चाहिए, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके सामने होना चाहिए, just you can feel that कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है आपके पास, आपके पास एकदम ओरिजिनल डॉक्यूमेंट। मान के चलो वोटर कार्ड कैसे होता है, कोई लेके आपके पास आधार कार्ड कैसे मशीन से निकालते हो आप, तो वो ओरिजिनल है, उसको बोलते हो ओरिजिनल। हाई स्कूल का डॉक्यूमेंट आपको फोटो कॉपी प्रिंट आउट कुछ भी लेके आता है, नॉट एक्सेप्टेबल ना, आप साफ साफ, और ये बात आप बाहर भी लिख दो चार्ट में, रेट चार्ट है ना, एक और चार्ट बना लो आप, अंदर और बाहर दोनों तरफ ये लिख के आप रख लो सेंटर के बाहर, आप साफ साफ लिख दो वहां पे, हम सिर्फ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ही एक्सेप्ट करेंगे, दस्तावेज आपको लेके आनी होगी अपने साथ और आपको सेंटर पे आपको काम कराने के बाद तुरंत उसी समय में वापस कर दिया जाएगा।
ये बात भी आप एक छोटा सा चार्ट ए फोर साइज पे बना लें, ब्लैक एंड व्हाइट ही बना लें और उस पर लिख दें आवश्यक निर्देश, सिर्फ हम ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ही एक्सेप्ट होगा यहाँ पे, WhatsApp, email, photocopy, print out, फलाना ढेकाना ये ना हम एक्सेप्ट नहीं करते। सीधे लिख दो आप वहाँ पे, हम सिर्फ ओरिजिनल हार्ड कॉपी लेके आइए और आपको वेरीफाई करके आपको उसी समय वापस कर दिया जाएगा। तो ये ध्यान रख लेना है। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में बहुत फोकस करें आप, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में गलतियाँ नहीं होती, जो है और जो डॉक्यूमेंट में लिखा है वही आप अपडेट करें। ये नहीं कि पता लगा राम कुमार नाम है, वो बोलता है राम कुमार प्रसाद का डॉक्यूमेंट दे दिया, बोला मेरा डेट ऑफ बर्थ चेंज कर दो हाई स्कूल से, तो ऐसे नहीं करना है। अगर ऐसी गड़बड़ी होती है आपको ये देखना है कि जब भी आप अपडेट कर रहे हो ना तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हो और साथ में उसके स्पेलिंग में मिस्टेक ना हो, कुछ भी माइनर अगर है ना तो बिल्कुल नहीं, उसको वहाँ समझा दो कि भाई एज इट इज़ जो आप डॉक्यूमेंट दे रहे हो रेजिडेंट कस्टमर को समझा दो, जो भी आधार रेजिडेंट आता है आपके पास अपडेट कराने उसको देख लो पहले कि ये चीज़ अगर मिस्टेक है तो उसको समझा दो, है ना। तो वो गलती नहीं करना। अगर ये आप गलतियाँ कंटिन्यू कंटिन्यू किए जा रहे हो और आपके वहाँ पे यूआईडी को दिखता रहता है कि आप बार बार गलतियाँ उस चीज़ को दोहराए जा रहे हो और किए जा रहे हो, गलत डॉक्यूमेंट लगाए जा रहे हो, तो वो फिर क्या करते हैं आपके जो यूसीएल का जो मशीन आईडी है उसको डीएक्टिवेट कर देते हैं। ठीक है, एट नंबर पॉइंट में आते हैं। लगातार बोले जाने के बाद भी कई लोग यूआईडी के नियम के विरुद्ध कार्य कर रहे हैं। आपके प्रत्येक इनरोलमेंट की समीक्षा यूआईडी द्वारा की जाती है, अतः नियमों के अनुसार कार्य करें। इसका मतलब पता है एट नंबर पॉइंट का क्या है? एट नंबर पॉइंट का मतलब ही ये है कि ये सेवंथ ऑफ द पॉइंट, तो आपको गलती नहीं करना है। जब आप आ, ये ये जो आपको लिखा है एट नंबर पॉइंट, ये सेवन से रिलेटेड एंड जो आपका अपडेट फॉर्म होता है उसमें आप वही टिक लगाएँ जो आपको अपडेट करना है। तो नहीं है तो आधार अपडेट फॉर्म कैसे भरें उसका एक वीडियो ऑलरेडी चैनल पे है, तो जाके आप उसको देख लो। अगर वो उससे भी आपको समझ में नहीं आता है तो V L E Guru dot com पे जाओ, एक छोटा सा कोर्स डाला गया है, उस कोर्स को आप बाई परचेस कर लो नॉमिनल फीस के साथ, और उसमें आप सब चीज़ देख लो कि मोबाइल कैसे अपडेट करना है, नेम कैसे अपडेट करना है, डीओबी कैसे अपडेट करना है, आधार के अपडेट फॉर्म में किस किस तरीके से कहाँ पे ऑपरेटर की साइन होंगे, कहाँ पे आधार रेजिडेंट का साइन होगा, कहाँ पे उसको जो आपका वेरीफायर होता है उसका स्टैम्प साइन कैसे होगा, तो वो सारा डीपली बताया गया है। तो कोर्स के अंदर भी सारी डिटेल है, आप वीडियो पे जाके चैनल पे एक वीडियो है वो भी जाके देख सकते हो आप, उसको देख लो। अगर उससे समझ में आता तो ठीक है, थोड़ा और ज़्यादा आपको लगता है नहीं मेरे को कुछ और अच्छे तरीके से जानना है तो जाके V L E Guru dot com पे कोर्स ज्वाइन कर लेना आप, ठीक है। नाइन नंबर पॉइंट में है, यदि किसी व्यक्ति विशेष के पास कोई दस्तावेज नहीं है तो इस दशा में यूआईडी द्वारा दिए फॉर्मेट का ही उपयोग करें, कोई दूसरा दस्तावेज मान्य नहीं रहेगा। कई बार ऐसे होता है, नाइन नंबर पॉइंट को थोड़ा डीपली नॉलेज के साथ, है ना, थोड़ा सा डिटेल में बताने चाहेंगे तो समझते हैं कि अगर आपके पास मान के चलो कोई ऐसे कस्टमर आते हैं जिनके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है और वो कहता है कि मुझे अपडेट कर दो, मेरे को नेम अपडेट कराना है या एड्रेस अपडेट कराना है, फादर नेम कराना है या हस्बैंड नेम कराना है, थोड़ी कुछ मिस्टेक है या कुछ अपडेशन करना है, कुछ करेक्शन करना है, तो उसके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, तो आप क्या करते हो, इधर उधर फलाना ठिकाने वो डॉक्यूमेंट्स नहीं करने। कई बार क्या करते हैं, प्रधान का स्टैंप लगाया, फोटो कहीं और लग रहा है, स्टैंप कहीं और लग रहा है, साइन कहीं और लग रहा है, नॉर्मल लेटर से लिख रहे हो, ऐसे नहीं करना है। तो जो आधार का वैलिडेशन अपडेट लेटर होता है आप समझ पा रहे हैं? जो आधार का अपडेट लेटर होता है ना, उसी को आपको अपडेशन में वहाँ पे डालना है, दूसरा कोई डॉक्यूमेंट आपको यूज़ नहीं करना है, ठीक है। तो इसलिए इसके नाइन्थ ऑफ पॉइंट में ये साफ-साफ लिख गया है कि अगर उस तरीके से कभी ऐसे केसेस आपके पास आ रहे हैं, मान के चलो डॉक्यूमेंट्स नहीं उसके पास, तो प्रधान को आप लोग लेटर लगा देते हो प्रधान का, तो उसमें लोग थोड़ी शैतानी करते हैं, प्रधान फटाफट स्टैम्प साइन लगा देता है, उसमें वो लोग फिर कट पीस करते हैं। तो वो फॉर्म भी आप जो भर रहे हो ना, अपडेशन फॉर्म या जो यूआईडी का एक फॉर्मेट होता है, स्पेशल एक यूआईडी का फॉर्मेट, जो भी वीएलई वर्क कर रहे हैं उन सभी को पता होनी चाहिए। तो यूआईडी का जो एक फॉर्मेट होता है, Aadhaar updation enrolment updation form नहीं, जो मैंने वीडियो में पहले दिखाया हुआ है आपको, वो वाला नहीं, जो एक अलग से आधार का अपडेट, अलग से एक आधार फॉर्म होता है जिसमें कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, दस्तावेज नहीं है, कोई भी आपके पास आईडी वाईडी नहीं है, तो उसमें उस केस में उसको किया जाता है। बट वो प्रधान आपके या फिर कोई गेस्टेड ऑफिसर के थ्रू या स्कूल कॉलेज के प्रिंसिपल्स हों, हेडमास्टर्स हों, उनके थ्रू वो वेरीफाई कराया जाता है, है ना। तो ये ध्यान रख लेना है आपको। तो उसमें ज़्यादा गलती नहीं करनी है आपको, क्रॉस नहीं करना है, मिस्टेक नहीं करना है, ओवरलीफ नहीं करना है। जैसे वीडियो में आपको बताया गया था कि आधार अपडेट फॉर्म कैसे भरना है, कैसे फिल होना है, एग्जैक्टली उसको ऐसे ही मेंशन आपको अच्छी तरीके से फिल करना है ताकि गलतियां ना हो। थोड़ी थोड़ी गलतियां आप लोग करते हो ना, वो जाके इकट्ठा हो जाता है, यूआईडी को दिख जाता है कि गलती कर रही है, और वो गलती रिपीटेड गलतियां हैं, तो फिर वो कर देते हैं कि ये गलती सुधरेगा नहीं, इसको करो बंद। तो ऐसे नहीं करना है, वो ध्यान रखना है थोड़ा सा, है ना। गलतियां सबसे होती हैं, कोई भी नया काम करेगा, कोई भी नया चीज़ करेगा, थोड़ा वो लर्न करेगा, पर हाँ थोड़ा समझदारी से करो आप। परसेंटेज उसके गलतियां होगी, रिजेक्शन होगा, डाटा एरर होगा, रिजेक्शन के बहुत सारे चांसेस होते हैं, document error rejection, wrong documents, wrong आप डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट लगा दिया, फोटोकॉपी लगा दिया, वो सब में एरर जाएगा ना, तब आपके अकाउंटेबिलिटी हो जाएगी कि आप गलत कर रहे हो। डाटा एरर में होता है तो आपकी गलती नहीं है, वो नेट में कभी एरर हो जाए। आपने कभी देखा है एनरोलमेंट अपडेट जब होता है तो कई बार आप देखते हो वहाँ पे राइट साइड में आपको लिखा होता है यूसीएल के अंदर कि under enrolment under process show करता है ऐसे, आपको खुद ही जब आप डैशबोर्ड में देखते हो यूसीएल के अंदर तो शो करता है आपको राइट साइड में। और कई बार वहाँ पे दिखता क्या है, इस इस request has been update request has been rejected due to data error, ऐसा आता है ना, अगर due to data error please re enrol. तो डाटा एरर में ना बहुत सारी चीज़ें हैं वहाँ पे, फिर आप देख लेना कि सब्जेक्ट में वहाँ पे उन्होंने और रिमार्क्स में और क्या डाला हुआ था, रिमार्क्स को बड़े ध्यान से पढ़ लेना थोड़ा सा। आप लोग जैसे एक्सेल शीट के अंदर आप राइट से ऊपर जाके माउस क्लिक करके राइट में थोड़ा करते हो, वैसे ही उस पर कर लेना आप थोड़ा सा, तो आपको पूरा दिख जाएगा जो लिखा है उसमें। उसके लिए मैं कभी एक छोटा सा वीडियो बना के आपको दिखा दूंगा उसमें ना, तो उसको बड़े ध्यान से समझ लेना है, उसमें गलती नहीं करनी है ना। तो डॉक्यूमेंटेशन को बहुत ध्यान रखना है आप लोगों को, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सारी चीज़ें प्रॉपर तरीके से होनी चाहिए। यूसीएल बड़ी मुश्किल से है ना, आप सभी लोगों को पता है, बड़ी मुश्किल से बहुत ऑल इंडिया विलेज हमारे साथ जुड़ के उनको गाइडेंस करके उनका सबका यूसीएल चालू हो गया, काम कर रहे हैं, उनको गाइडेंस कर रहे हैं, वो अच्छे से काम कर रहे हैं। और यही सब हम लोगों की आशा है, हम लोग चाहते हैं कि आप लोग अच्छे से काम करो। आप लोग काम इसलिए करो कि because <laughs> you are just the Indian army, <laughs> आप सभी लोग बहुत अच्छे से काम कर रहे हो, है ना। तो आप एक आर्मी से कम नहीं है ये वीएलई। वीएलई का मतलब होता है विलेज लेवल इंटरप्रेनर, इंटरप्रेनर का मतलब खुद का अपना बॉस, अपना मालिक।
तो जो दुनिया, जो इंडिया के अंदर जितने भी हमारे वीएलईज हैं बहुत मेहनत करते हैं, ये सबको पता है। और ये बात सिर्फ एक इंसान को सबसे बेहतर पता होता है। <laughs> सबसे बेहतर पता है एक इंसान का, जिनका नाम है दिनेश त्यागी। रिस्पेक्टेड दिनेश त्यागी जी को इस बारे में बहुत अच्छी तरीके से पता है। उनकी बातों को सुना करो आप, उनके बातों में एक एक वर्ड में क्या बहुत सारी चीज़ें होती हैं, क्वालिटी है उनके वर्ड के अंदर। जब वो समझाते हैं ना, बहुत प्यार से समझाते हैं। शैतानी जो करता है ना बच्चा, वो भी समझ जाएगा। <laughs> चलो अब हम आते हैं कि टेंथ, इसमें नाइन्थ पॉइंट को बारे में जान गए, तो थोड़ा अब आते हैं डिटेल में। अब आते हैं टेंथ ऑफ पॉइंट में लिखा है केंद्र पर सभी को रजिस्टर्ड आवश्यक रूप से बनाना है, है ना, नहीं पाए जाने पर सेंटर नीरस कर दिया जाएगा। तो ये थोड़ा आपको स्ट्रिक्टली यहाँ बताते हैं कुछ कुछ पॉइंट्स को लेके ना। तो सेंटर में क्या है, अभी आपको इसी मेल के अंदर जिन भी वीएलईज के पास है उनको इस तरह से फॉर्मेट एक दे दिया गया। तो आपको प्रॉपर क्या एक रजिस्टर्ड बनाना है, इस तरीके से आपको सिर्फ एक दिखा दिया जाता है कि, कि मतलब रजिस्टर्ड में जो आपके डिटेल्स होंगे वो किस तरीके से होंगे। तो सबसे पहले आपको सीरियल नंबर का एक कॉलम आप लाइन खींच लो अपने रजिस्टर्ड में, डेट ऑफ अपॉइंटमेंट का आप कर लो, कब वो आया, कब आपसे एंट्री करवाई उसने, रेजिडेंट है उसका नाम लिखो, जो भी आधार रेजिडेंट है उसने क्या अपडेट कराया है ना। यहाँ पे देख रहे हो आप, ऐसे ही आप कॉलम करा दो, आधार सर्विस नेम क्या उसने अपडेट कराया वो लिख दो, अमाउंट पेड कितना किया है फिफ्टी रुपीज़ वो लिख दो। कई बार ऐसा होता है कि आपके पास कस्टमर आता है, वो बोलता है कि मेरा नंबर अपडेट कर दो आप, और नंबर आप अपडेट कर देते हो, बोलता है मेरा कार्ड भी निकाल दो, तो फिंगर डाल के आप उसका कार्ड निकाल देते हो, तो आप वहाँ लिख दो, उसको भी ज़रूर लिखो आप उसमें कि फिफ्टी रुपीज़ का तो हमने ये कार्ड दिया उसको, फिफ्टी रुपीज़ का तो हमने आधार में डेमोग्राफिक अपडेट की, प्लस उसने हमारे से कार्ड निकाला, तो जो भी आपके एरियाज के हिसाब से प्राइस है fifty rupees, seventy rupees, eighty rupees, hundred rupees, जो भी आप चार्ज करते हो वो आप लिख दो, प्लस कार्ड इतने का, ठीक है। रेजिडेंट का उसका मोबाइल नंबर ज़रूर आपको लिखना है, रेजिडेंट का यहाँ पे साइन करवा देना है, एक कॉलम बना लेना है। और कोई सजेशन वो करता है, यानी कि कई बार ऐसे आते हैं आपके पास रेजिडेंट, वो सजेशन करते हैं सर आप न्यू क्यों नहीं बना रहे हो, ऐसे बहुत सारी वीएलईज के साथ प्रॉब्लम होती है, है ना। तो वो आते हैं कहते हैं नहीं आप नया क्यों नहीं बना रहे हो, हमारे बच्चे पाँच साल पंद्रह साल से बड़े हो गए, उनका आप बायोमेट्रिक फोटो अपडेट करना है, वो अनिवार्य है, मैंडेटरी है, आप उसे करो ना। तो ऐसा सजेशन करते हैं, तो आप सजेशन वाले एक कॉलम ज़रूर बनाओ, उसमें आप उसको मेंशन कर दो, ठीक है। रजिस्टर्ड आप हमेशा कोशिश करना, लॉन्ग वाला जो रजिस्टर्ड होता है ना, एक होता है वर्टिकल, एक होता है हॉरिजेंटल, तो आप कोशिश करना हॉरिजेंटल वाला आपके पास रजिस्टर्ड हो, उसमें क्या ना ये सारी चीज़ें जो लिखी गई ना वो एक ही लाइन में, एक ही पन्ने पे, एक ही पेज पे आ जाएगा लंबा सा। और आप वैसे लोगे नहीं, सॉरी वर्टिकल लेना, वर्टिकल का मतलब ऐसे पट करके, अभी कैसे दिख रहा है, हॉरिजेंटल का मतलब ऐसे करके होता है, है ना, और ये वर्टिकल आप लेना है ना रजिस्टर, ज़्यादातर हॉरिजेंटल रजिस्टर होते हैं, वर्टिकल ले लेना आप रजिस्टर, ठीक है। और ऐसे ही उसमें सब चीज़ें एंट्री कर देना, और उसी को जब कस्टमर आए तो आपको एंट्री कर देना है रजिस्टर में, साइन करवा लेना है उससे। बहुत सारे ऐसे विलेज क्या करते हैं, कर, ये सारी चीज़ें कर तो लेते हैं, पर कुछ लोग बदमाशी कर देते हैं, कस्टमर जाके यूआईडी में फ़ोन कर देते हैं, सर ये है, ऐसे वैसे कंप्लेन करते हैं उसका। तो जो रूल रेगुलेशन को फॉलो करेगा तो उसके पास रजिस्टर में मेंटेन होता है, तो कभी यूआईडी मांगती तो आप दिखा दोगे सर ये रहा उसका रजिस्टर्ड है, देखो एंट्री किया है, नाम लिखा है, साइन किया, उसका नंबर है।
हमारे से रिसिप्ट ले गया, आप उसे झूठी कंप्लेन कर रहा है, तो वो आपके लिए, इसीलिए ये सीसी और यूआईडी आपको बोलती है कि अगर ऐसा कोई झूठा कंप्लेन करता है तो उसके लिए आपके लिए बेनिफिट्स रहेगा, ठीक है। तो आपके ये सपोर्ट के लिए रहता है कि आप इसको मेंटेन रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है, और रखना पड़ेगा आपको, ओके। इलेवन नंबर में आते हैं, सॉफ्टवेयर टेम्परिंग एवं रबर प्रिंट का उपयोग की सूचना पर सीसीआईडी एवं यूसीएलआईडी दोनों ब्लॉक की जाएगी। इसका मतलब आप समझ रहे हैं ना, तो वीएलईज आप नहीं समझ रहे हैं तो थोड़ा समझा देता हूँ इसको भी डिटेल में। इलेवन नंबर पॉइंट में जो लिखा है ना सॉफ्टवेयर टेम्परिंग, उसमें क्या होता है ना, कई सारे जैसे सॉफ्टवेयर में टेम्परिंग कर दिया, जीपीएस मैप में बहुत सारे लोग गड़बड़ कर देते हैं, छेड़खानी, किसी के कहने सुनने में, उनको पता नहीं होता वीएलई को क्या गलती कर रहे हैं या क्या हो रहा है, वो गलत भी हो रहा है सही हो रहा है। तो उसको ध्यान रखना है कि ऐसी गलती नहीं हो किसी के साथ भी, है ना, होना नहीं चाहिए। अगर वैसा हो रहा है तो फिर गलत है। और कई सारे लोग क्या कहते हैं, रबर टेम्परिंग का मतलब होता है कि रबर प्रिंट के थ्रू फिंगरप्रिंट बना लिया और उसको लगा के आप काम कर रहे हो और आपके ऑपरेटर साहब जो वेली साहब हैं वो गायब हैं। <laughs> तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ये भी बहुत गलत है, क्योंकि साफ-साफ है कि वेलीज को वहाँ पे अवेलेबल होना चाहिए। कभी भी आपकी U I D, C C की टीम कभी भी वेरिफिकेशन के लिए आ सकती है, तो इसलिए आप अपने सेंटर पे बैठे रहें। और हाँ, उस दिन के लिए जब आपका कोई ऐसा लगता है कि सेंटर में थोड़ा सर्वर डाउन है, सर्वर बिजी है, तो फिर आप जा सकते हो, फिर आप ऑपरेटर को लगा दो, बाकी और कोई काम करता रहेगा यूसीएल छोड़ के, क्योंकि यूसीएल में हर आपको हर एक आधार फाइंड आउट में, हर एक ऑथेंटिकेशन में, हर एक अपडेशन में आपको दो दो तीन तीन बार फिंगर्स लगते हैं, तो फिर दो बार फिंगर लगता है फाइनली आपको फाइंड आधार में, और एक लास्ट टाइम जब आप यूसीएल में उसको सबमिट करते हो तब लगता है, तो फिर आपको वहाँ पे रहना मैंडेटरी है। तो वीलीज को रह के काम करेंगे ताकि आप रहोगे तो बच्चे गलतियाँ कम करेंगे, जो स्टाफ हैं एम्प्लॉई अगर आप उनको दे तो उनसे कराते हो तो बेटर होगा, अगर आप उनसे कराते भी हो तो बेटर है कि आप उनके राइट लेफ्ट में बैठ जाएं सामने, डिस्प्ले पर आपकी नज़र होनी चाहिए, बच्चा क्या लिख रहा है क्या पढ़ कर रहा है। कि ऐसा नहीं कि अब वीली सिर्फ करेगा, पर हाँ मैंडेटरी है वीली करेगा, अगर वीली नहीं कर रहा ऑपरेटर बैठा रखा है तो ऑपरेटर को वहाँ पे उसके खुद की निगरानी में होनी चाहिए, हर हर थंब में वो लगाए, पर ज़्यादातर अच्छा रहा है ये सब चीज़ों का। जो फिंगरप्रिंट टेम्परिंग की बात इसमें कही गई है वो ऐसे बहुत सारे पिछली बार भी कंप्लेन आए जो बड़े सीसी सेंटर चले थे या बड़े सेंटर चले थे, जैसे श्री सिटी के थ्रू, एनएसडीएल के थ्रू, तो उसमें कई सारे लोगों के साथ ऐसी कंप्लेंट थी, कई सारे लोगों ने ऐसी गलतियां की हैं कि उन्होंने दो दो तीन तीन जगह अपनी मशीन रजिस्टर्ड करा ली थी क्या आधार सुपरवाइज़र में, और, और क्योंकि सुपरवाइज़र को लास्ट में एस एफ टी पी करना होता था, सारे डाटा को अपलोड करना होता था एस एफ टी पी, तो जो पुराने काम कर चुके हैं उनको पता होगा, है ना, यूसीएल नहीं, जो पुराने काम कर रहे हैं, चाहे जो भी प्राइवेट अलंकित के थ्रू, बाकी और जो जोर शोर हम बात करें 2015-16 में जो बहुत जोर शोर से 14-16 में बहुत अच्छा काम चला था, है ना, तो उस टाइम ये लोगों ने गलतियां की है, रबर स्टैम्प बना लिया, उससे कर रहे हैं, वो ऑपरेटर गायब है, सब कुछ काम हो जा रहा है, शाम को आया सुपरवाइजर ने एस एफ टी पी लिया, वो कर दिया, खत्म कहानी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको इलेवन नंबर पॉइंट को बहुत ध्यान रखना है। सॉफ्टवेयर में आप यूट्यूब चैनल पे देख लेते हैं कि आप ये कर दो आपका न्यू इनरोलमेंट चालू हो जाएगा, नहीं, आपके जो मशीन आईडी है वो स्पेशली यूसीएल के लिए रजिस्टर्ड की गई है, आपका लिख के जो आईडी आता है क्या आता है, C S C under score जो आपका स्टेट है बी आर या यूपी या एमपी अंडर स्कोर यूसीएल, फिर अंडर स्कोर आपका सर्टिफिकेट नंबर। तो आपको वो यूसीएल के लिए, यूसीएल के लिए मशीन, अगर आपकी मशीन यूसीएल में रजिस्टर्ड कर दी गई है तो फिर आप उसको सॉफ्टवेयर में कुछ भी करो, एगड़म बेगड़म कुछ भी कर लो, आप अपने तून तड़ाक कुछ भी लगा लो, आप कुछ भी दिमाग लगा लो, कुछ भी एक्टिविटी कर लो, बट आपके मशीन के अंदर वही सिस्टम एक्सेप्ट होगा जो चीज़ें। अगर आपने गलती से कुछ कर दिया यूट्यूब पे, बहुत सारे वीएलईज ने बिना डॉक्यूमेंट्स वाली गलतियां जो थी वो तो हैं ही वीएलईज के साथ। बहुत सारे लोगों ने वीडियो देख लिया, अरे मैं ये कर दूंगा, ये कर दो तो आपका नया एनरोलमेंट चालू हो जाएगा। उन्होंने वो कर दिया तो एनरोलमेंट का तो वहाँ शो तो कर गया, उन्होंने किया वो सब जाके रिजेक्ट होता है। ऐसा नहीं करना है, उसी को बोलते हैं सॉफ्टवेयर में छेड़खानी करना, सॉफ्टवेयर को बाईपास करना, सॉफ्टवेयर को छेड़खानी करना, उसको नहीं करना है। आपको ईसीए को नहीं छेड़ना है, ठीक है, आपको सॉफ्टवेयर में नहीं छेड़ना है, आपको सिर्फ लॉगिन करना है, सिंक करना है, लॉगिन करना है, जो कस्टमर का आधार नंबर डालकर अपडेट करना है, फॉर्म भरना है, स्कैन करना है, सबमिट करना है, बस। इसके अलावा कुछ फालतू उसमें मत करो, ठीक है। चलो अब आते हैं ट्वेल्थ पॉइंट में। प्रत्येक वीसी को रोजाना पांच लेन देन अपने बीसी कोड से अनिवार्य है। इसका मतलब आप समझ रहे हैं ना कि जो सीएससी ई गवर्नेंस रजिस्ट्रार जो यूसीएल का वर्क हो रहा है अपडेट क्लाइंट लाइट और आधार डेमोग्राफी यूसीएल, उसमें बैंक बीसी के थ्रू, जो कि एजेंसी बैंक बीसी है, इसलिए आप लोगों को ये पहले भी रिपीट कर रहा था मैं। तो उसमें क्या है, आपको जब बैंक बीसी के थ्रू है तो एज पर आरबीआई गाइडलाइन जब आप बीसी हो तो आपको डेली लॉगिन होना है, डेली ट्रांजैक्शन करना है और कम से कम एक्टिव तीन से चार घंटा रहना है। बहुत सारे वीएलईज मान के चलो आपने सुबह आए, मॉर्निंग में आपने लॉगिन कर दिया, तो आप जिस सिस्टम पे यूसीएल में काम कर रहे हो ना, आप उसमें लॉगिन उसको मत करो। ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये ध्यान रखना हमेशा, ये ट्वेल्थ पॉइंट में ध्यान से रखो। जो भी बैंक बीसी है ना, जो यूसीएल वाला लैपटॉप है जिसमें आपका मशीन यूसीएल मशीन रजिस्टर्ड है, तो उसमें तो कस्टमर आएगा, आप उसका काम करोगे। अब उसी दौरान कोई और कस्टमर आ गया, मेरे को पैसे निकालना है जी, फिर क्या करोगे आप? तो दोनों डिस्टर्बिंग होगी। तो उस केस में आपको क्या करना है, अपना जो आधार का सिस्टम है वो लैपटॉप सेपरेट रखें यूसीएल के लिए, उसमें कुछ भी छेड़खानी मत करें, वो एकदम सेपरेट होना चाहिए ताकि आपका वो लैपटॉप बिल्कुल सही से काम करे, सिस्टम बिल्कुल सही से काम करे यूसीएल के लिए, उसमें छेड़खानी नहीं होनी चाहिए। किसी दूसरे सिस्टम में आप इंस्टॉल कर लें डीजी पे या जो आपकी सीएससी बैंक बीसी के थ्रू जो आपका एचडीएफसी है, आईसीआईसीआई बैंक बीसी है, तो उसका एक लिंक होता है H H D F C fig dot I N करके, तो वो सभी वीएलईज को पता है, उन सबको मेल भी आ चुका होगा। तो वो अपने लिंक को जाके एक अपना बुक मार्क्स पे उसको कर दें और दूसरे सिस्टम में कर दें उसको, उसमें आप मंत्रा मोर्फो जो है लगा के आप एक बार लॉगिन कर दें और उसको बार बार, क्योंकि वो अगर आपने पाँच दस मिनट यूज़ नहीं किया तो ऑटोमेटिकली लॉग आउट हो जाता है, है ना। डीजी पे में क्या है, एक बार आप लॉगिन करो पूरे दिन चलता है, ये डीजी पे की खास बात है। बट आप बैंक बीसी में H D F C, I C I C या और भी जो एक्सिस वाले बैंक बीसी हैं उनमें ऐसा नहीं है, अगर उसमें आप पाँच दस मिनट छोड़ देते हो तो लॉग लॉग आउट हो जाता है। तो इसलिए आपको कभी क्या करना है, बैलेंस क्वेरी पे क्लिक करके छोड़ देना है, फिर हर पाँच मिनट में कुछ ना कुछ क्लिक करके छोड़ दो, ठीक है। और जब भी कस्टमर आता है तो आप यूसीएल में एज ए वीएलई वर्क कर रहे हो तो आप दूसरे किसी ऑपरेटर को एक जगह बैठा हो, बट आपके निगरानी में, ऐसा नहीं कि कहीं और हो, आप वहाँ थंब लगा के लॉगिन करके दे दो, वो कर रहा है, आपके सामने निगरानी, आपका डिस्प्ले पे नजर होनी चाहिए वहाँ पे। आपके राइट लेफ्ट में एक बंदा बैठा लिया, वो जब भी कोई आता है आप अपने यूसीएल में काम करो, उसको बोल दो, वो निकालेगा, वो उसमें करेगा, बट आपकी निगरानी में हो, ये ध्यान रखना है, ठीक है।
तो उसमें क्या है, फाइव लेन देन करना है, यानी कि पाँच ट्रांजैक्शन आपको कर लेने हैं। आप कोशिश करो कि हर कोई कस्टमर आ रहा है पाँच सौ, दो सौ, चार का सौ का ट्रांजैक्शन, दस, बीस, पंद्रह ट्रांजैक्शन, ये पांच ट्रांजैक्शन आरबीआई ने ये गाइडलाइन बनाई हुई है कि अब अगर आपने बीसी लिया है, बीसी कोड बैंक बीसी बने हो तो कुछ तो ट्रांजैक्शन करना पड़ेगा ना। अब आपने सुबह लॉगिन कर दी, शाम तक छोड़ दिया, कुछ हो ही नहीं रहा, ऐसे नहीं करना है। और एक्टिव रहना ज़रूरी है, कंटिन्यू तीन से चार पाँच चार पाँच घंटा एक्टिव होना है आपकी मशीन आईडी को, आपके जो बीसी बैंक बीसी है उसको लॉगिन रखना है, ध्यान रखना है, नहीं तो वो जब इनकी ऑडिट जाती है सीसी के थ्रू और जो बैंक बीसी की ऑडिट सब सारी सब जाएगी रिपोर्ट, तो उसमें दिक्कत होगी फिर आपको। तो ये ध्यान रख लेना है आपको, इसमें गलती नहीं करनी है आपको, ठीक है। थर्टीन नंबर पॉइंट में आधार कार्य करने का निर्धारित समय सुबह नौ बजे से शाम छः बजे तक का है। इससे पहले, इस समयावधि से पहले या बाद में कार्य मत करें। बीएलई अपना सेंटर रोजाना सोमवार से रविवार प्रतिदिन खोल सकते हैं। थर्टीन नंबर पॉइंट, अभी जैसे बहुत सारे वीएलई को कंफ्यूजन थी कि सर हम क्या करें, अभी ना इसके बारे में एक और वीडियो में बनाऊंगा कि आपको कैसे करना है। उसमें देखो हॉलीडे, गवर्नमेंट की हॉलीडे तो दो होती है, तो हर स्टेट के हिसाब से ना होती हैं। एक होता है आपका गजेटेड हॉलीडे, एक होता है non gazetted holiday. Non gazetted holiday में क्या होता है कि उस दिन आप छुट्टियां हो भी सकती हैं, छुट्टियां नहीं भी हो सकती हैं। और गजेटेड हॉलीडे में क्या होता है कि आपका उसमें हंड्रेड परसेंट ऑफ रहना है, वो आपका बंद होना है तो होना है, उस दिन आपकी सब सरकारी छुट्टियां बंद होती हैं। तो ये ध्यान रख लेना है। तो उसको एक आपने जो है डेट शीट उसको अपना रख लेना है, ताकि जो भी आपका नॉन गजेटेड हो तो ध्यान रहे, नॉन गजेटेड वाले में खोल भी सकते हो, नहीं भी खोल सकते हो, उसमें स्ट्रिक्टली इतना फॉलो नहीं है। बट गजेटेड हॉलीडे जो होता है उसमें आपको बंद रखना होता है, उसमें आपको चालू नहीं करना है, ठीक है। और इसमें एक चीज़ दी गया, पहले संडे को क्लोज रहती थी, अब संडे को आप कर सकते हो, यानी कि सातों दिन आप काम कर लें। और टाइमिंग का बड़ा ध्यान रखना है, तो नौ बजे जब स्टार्टिंग का टाइम होता है, आप कोशिश करें नौ बज के दस मिनट पर उसको लॉग इन करें। आप अपने जीपीएस मैप को पहले कर लें, आप जीपीएस मैप करके रख लें अपना, कोई इशू नहीं है ना। जीपीएस मैप आप कर लें, जीपीएस का वहाँ पर जाके बॉर्डरेट करके वहाँ पे स्टार्ट करके क्लोज पोर्ट पे करके छोड़ दें आप। जब आपके जीपीएस मैप यूजर 86 की बात करते हैं जीपीएस में, तो वहाँ फोर फाइव कॉलम जब आ जाए तो उसको आप वहाँ पे छोड़ दें। आप जाके यूसीएल के अंदर जब आप लॉगिन वहाँ जाते हैं, मैप करते हैं, तो मैप करके आप वहाँ पे अपना सेव करके छोड़ दें, अपने सेंटर में ला के मशीन रख के रेडी रख लें। जैसे नौ बज के पाँच मिनट, नौ बज के दस मिनट होता है, फिर आप लॉगिन करते हैं उसको। ऑपरेटर सिंक में जाओ, लॉगिन करो, ओटीपी आएगा, कैप्चर डाला करा, सबमिट करके ओके लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रख लेना है। और उसको ये जो भी बारह तेरह पॉइंट्स बताए गए उसको बहुत ध्यान से रखना है। और ये सभी वीएलईज के पास ऑलमोस्ट जितने भी यूसीएल में काम कर रहे हैं, इन सभी वीएलईज को ये चीज़ें भेज गई हैं। तो यहाँ पे अभी देख सकते हैं Aadhaar centre banner rate list customer प्रत्येक रजिस्टर्ड यूसीएल सेंटर के लिए अनिवार्य है। तो रजिस्टर्ड के लिए बारे में बता दिया गया था, उसको आप कर लें आप। और इसमें लिखा है कि यूसीएल के अगर कुछ दिक्कत है तो आप यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट करें UCL C S C U I D at the rate C S C dot G O V dot I N, ये आपका ईमेल I D दिया गया। तो अगर कोई क्वेरी कोई दिक्कत हो तो वहाँ कर सकते हैं। गौरव त्यागी जी हैं तो आप इनको भी मेल कर सकते हैं। अभी देख सकते हैं इन्होंने
ये ईमेल आईडी गलत डाल दिया, यहाँ पे ऐसे नहीं करना चाहिए था। तो ये गौरव त्यागी जी का ये नंबर रहेगा और यहाँ पे Gaurav dot Tyagi one nine at the rate N I C dot I है ना। और ये रश्मि मिश्रा जी का नंबर है, रश्मि मिश्रा एट द रेट, ये सब चीज़ें लिखी हुई हैं। तो ये सभी मेल आईडी उनके पास आए हैं जो वीएलईज हैं। तो ये सिर्फ इन्फॉर्मेटिव नॉलेज के साथ दिखाया जा रहा है और ये स्टेट हेड जो है यूपी के लिए है और बाकी अपने अलग-अलग स्टेट के हिसाब से अलग-अलग आपके स्टेट ऑफिस सीसी के हो सकते हैं। और इसमें जो इन्होंने दे दिया है उसमें सारी चीज़ें यहाँ पे देखो, कुछ चीज़ें अपडेट क्लाइंट के बारे में लिखा गया है कि बिना आधार मशीन के सिंगल फिंगर डिवाइस और सिंगल आयरिस स्कैनर से यूसीएल सॉफ्टवेयर के माध्यम से demographic update, name, address, DOP, mobile number कर सकते हैं। इससे फोटो में बदलाव, बायोमेट्रिक या नया आधार बनाने का कार्य आप नहीं कर सकते। तो इसमें लिख रहा है ना कि आधार मशीन के सिंगल फिंगर डिवाइस जो होता है, चाहे वो आयरिस डिवाइस हो चाहे फिंगर डिवाइस है, तो यूसीएल के माध्यम से आप डेमोग्राफिक अपडेट कर सकते हो। उसमें क्या है, name, address, DOB, mobile, email ID और जो जेंडर किसी का मेल फीमेल गलत हो गया वो आप कर सकते हैं। इससे इसमें फ़ोटो में बदलाव नहीं कर सकते, किसी का फ़ोटो चेंज नहीं कर सकते, बायोमेट्रिक अपडेट नहीं कर सकते, जैसे फिंगर अपडेट हो गया, पाँच साल या पंद्रह साल के बच्चों का या किसी ज़्यादा एजेड लोग होते हैं उनको अपडेट कराना होता है, फ़ोटो अपडेट कराना, तो उस केस में आप उन्हें नहीं करा सकते, नया आधार आप नहीं बना सकते, है ना। तो ये मैनुअल है, इसलिए आपको सब देख के समझ लेना है। और ये सभी वीएलईज के पास मेल आ गया तो उसको ध्यान से, इसलिए हम लोगों ने, हमारी SureEase टीम ने इसलिए बोला पहले डीपली आपको समझा दें, नॉलेजेबल इस चीज़ को ध्यान से रखना है। यूसीएल सर्विस के लिए सीएससी बैंक बीसी और वीएलई के पास स्वयं का आधार सर्टिफिकेट होना नहीं आ रहा है, मतलब किसी दूसरे का नहीं होना चाहिए, है ना। ये पहले भी हम लोगों ने वीडियो में ऑलरेडी बताया हुआ है। तो वीएलई का जो वीएलई है, जो सीएससी वीएलई ऑपरेटर है, खुद वीएलई है, तो उसके नाम से जो CSC सेंटर रजिस्टर्ड है उसी का होना चाहिए आधार सर्टिफिकेट, ठीक है। रजिस्ट्रेशन लिंक जो दिया गया है वो ये है कि आप इस पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। हार्ड कॉपी लखनऊ भेजना अनिवार्य है। तो मतलब अपने स्टेट के हिसाब से जो यूपी का है तो यूपी का जो स्टेट हेड होता है वो लखनऊ आता है ना। लखनऊ ऑफिस दस्तावेज प्राप्त होने के बाद सभी डॉक्यूमेंट यूआईडीएआई रीजनल ऑफिस भेजे जाते हैं, यानी कि जो हर एक स्टेट में एक रीजनल ऑफिस होता है वहाँ भेजा जाता है। उनके सफलतापूर्वक क्रेडेंशियल बनने के बाद यूजर एक्टिवेशन का मेल आपको प्राप्त होता है ना। इस प्रक्रिया में समय लगता है, ब्लैक लिस्ट सुपरवाइजर ऑपरेटर का क्रेडेंशियल बनना संभव नहीं होता है। तो अगर किसी का पहले से किसी एजेंसी के थ्रू ऑनबोर्डिंग है तो उसको रिमूव ज़रूर करवा लें, और किसी का ब्लैक लिस्टेड है पहले वो आप यूसीएल अप्लाई करने से पहले देख लें। अगर आप सुपरवाइजर या ऑपरेटर का आपके पास सर्टिफिकेट, आधार सर्टिफिकेट अगर आपका कंडीशन बनने के लिए आप दे रहे हैं, आप जो कंसेंट फॉर्म है वो फिल कर रहे हैं, आधार यूसीएल के लिए फॉर्म फिल कर रहे हो, तो उसमें ध्यान रहे अगर आपका पहले से आपका सर्टिफिकेट ब्लैक लिस्टेड है या सस्पेंडेड है तो उस केस में आपका नहीं हो सकता, ठीक है। तो आप नहीं करें तो अच्छा है, क्योंकि वो रिजेक्टेड रीजनल ऑफिस जाएगा तो रिजेक्ट हो जाता है। क्रेडेंशियल बनने की सूचना सीएससी स्टेट टीम को मिलने के बाद आपकी स्टैटिक आईपी को वेरीफाई कर व्हाइट लिस्ट करने के लिए भेजा जाता है, जिसमें सात से दस दिन का समय लगता है। कई बार ऐसे वीएलईज का ना ज़्यादा भी समय लग जाता है, क्योंकि एक दो वीएलईज के रिक्वेस्ट अगर पहुंचते थोड़ा वो लोग एक बार ही इकट्ठा करते हैं बहुत सारे वीएलईज के रिक्वेस्ट, तो एक बार ही यूआईडी को भेजा जाता है, क्योंकि यूआईडी एक एक स्टैटिक आईपी को वेरीफाई नहीं करती है ना।
तो स्टैटिक आईपी व्हाइट लिस्ट होने के बाद आपसे स्टेट टीम द्वारा मशीन रजिस्ट्रेशन हेतु संपर्क किया जाता है, ठीक है, तो ध्यान रख लेना है। हार्डवेयर एंड अदर स्पेसिफिकेशन यहाँ पे बताया गया है, कोर आई थ्री का टेन जनरेशन मिनिमम होना चाहिए, A M D Ryzen five, आप लोग ए एम डी वगैरह मत लिया करो, मैं तक आप कहते ये ज़्यादा रहेगा, आई थ्री टेन जनरेशन ले लो, एम डी वेम डी ये सब राइजन वगैरह मत लो, ये कई बार दिक्कतें करती हैं ना। सिस्टम में विंडो टेन सिक्सटी बिट का होना चाहिए, आजकल सारे नए ब्रांडेड लैपटॉप सब में आ रहे हैं, ठीक है, तो उसमें घबराने की बात नहीं है। ब्रॉडबैंड कनेक्शन के साथ स्टैटिक आईपी अनिवार्य है, वो ध्यान रखना है। सिंगल आईडी से वो सिंगल फिंगर डिवाइस में काम करेगा। सेंटर पर सीसीटीवी कैमरा और अन्य बताए गए उपकरण अनिवार्य हैं। और यहाँ rate list and customer registered जरूर होना चाहिए, रेट लिस्ट अंदर और बाहर दोनों तरफ, और पांच लोगों को अंदर बैठने का, पांच लोगों को बाहर बैठने के लिए होना चाहिए। आधार मशीन सक्सेसफुल रजिस्टर्ड होने के बाद आपकी डिटेल एल टू प्रोसेस के लिए पुनः U I D I regional office भेजी जाती है, जिसमें सात से दस दिनों का समय लगता है। कई बार ये आप लोगों के एरिया के हिसाब से थोड़ा सा टाइम लग भी जाता है, है ना, तो आप परेशान ना हो, कई बार थोड़ा सा टाइम लग जाता है। एल टू प्रोसेस पूरा होने के बाद आप, आप, आप खुद ही शुरू करने हेतु मेल के माध्यम से सूचित किया जाता है, उसके पश्चात आप काम शुरू कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है मेल बाद में आता है, पहले स्टार्ट हो जाता है, तो जब आप ऑपरेटर शिंग करते हैं तो बहुत सारे विलेज का लॉगिन हो जाता है, वो काम भी करने लगता है, अपडेट भी हो जाता है, तो ऐसा ध्यान रख लेना, ठीक है। तो उसके लिए कई बार मेल भी आ जाता है, कई बार नहीं भी आता है, ठीक है। एल टू प्रोसेस के एल वन में क्या है, मशीन आपकी रजिस्टर कर दी, सब कुछ कर दिया, अब आपको ऑपरेटर सिंक करके लॉगिन करना, तो हफ्ते दिन बाद दस दिन बाद एक बार जरूर ट्राई कर लो आप, कई बार हो जाता है, मेल बाद में आता है। Aadhaar enrolment form document verification है तो आपका कोई भी A B C D grade का रिटायर्ड गवर्नमेंट एम्प्लॉय को, ठीक है, इंगेज कर सकते हैं, जिसका रिक्वेस्ट है ना, वेरीफायर लेटर के बारे में बताया गया है, जो कि हाँ वेरीफायर लेटर आपसे मांगा जाता है। तो आप ध्यान रहे कि ए या बी या सी ग्रेड हो, सी ग्रेड से नीचे नहीं होना चाहिए ना, सी ग्रेड या उससे ऊपर हो, बी हो, सी हो, ए हो, चलेगा। यूसीएल का एप्लीकेशन फॉर्म तो सभी को दिया गया है। स्टैटिक आईपी अगर आपकी गलती से स्टैटिक आईपी डल गई है तो आपको कैसे चेंज करना है, उसमें सेवन टू टेन डेज का टाइम लगता है। सॉफ्टवेयर यहाँ पे लिंक दिया गया है, यूआईडी के सारे सॉफ्टवेयर के लिंक दिए गए हैं। रजिस्टर्ड फाइल होता है और एक प्रॉक्सी फाइल होता है आपके पास, है ना, उसको होता है। फिर आपके यहाँ पे फिंगर डिवाइसेज और आयरिस के ये दोनों के लिंक दिए गए हैं ताकि वहाँ से आप डाउनलोड करके उसको इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे सबके डिटेल्स दिए गए हैं जो जो इनके लिए। पहले इसमें अनुराग जी थे, अनुराग जी अब नहीं है, अब उनके अलावा नीरज आनंद जी हैं, नवल किशोर जी हैं, है ना, रश्मि जी पहले भी थी और अब भी हैं। तो यहाँ पे आपको चीज़ें समझा दी गई है कि कैसे कैसे आपको इंस्टॉलेशन करना है, इंस्टॉलेशन की प्रोसेस है। तो जिन भी वैलीज का है उन सब के पास ऐसे मेल आ चुके हैं, तो मेल देख के आप समझ लेंगे तो ईजिली आपको ऐसे अंडरस्टैंड कर लेना होगा, तो आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये आप देख सकते हैं आधार कंफर्म इनरोलमेंट अपडेट, तो ये बहुत ईजी है तरीका है काम करने का। इसमें ये कुछ इन्होंने स्क्रीनशॉट पुराने भेज दिए हैं, तो पुराने वाले के चक्कर में आप लोग नहीं पड़ना, ठीक है, तो ये ध्यान रख लेना है। कई सारे लोग पुराने वाले थोड़े से अपडेट हो गए सॉफ्टवेयर, है ना, थोड़ा सा अपडेट हो गया है।
और ये आपका आधार इनरोलमेंट फॉर्म है, तो इसके बारे में कैसे भरना है, अच्छी तरीके से भरना है, इसमें गलतियाँ नहीं करना, हर एक स्टेप को जो चीज़ें आपको मैंडेटरी जो अपडेट करना है उसी पर आप टिक मार्क लगाएं, ठीक है। और कहाँ पे आपको रेजिडेंट का सिग्नेचर, वेरीफायर का स्टैम्प साइन किस चीज़ में लगता है, तो उसके लिए ऑलरेडी वीडियो डाला हुआ है, आप जाके देख लें, वीली गुरु डॉट कॉम पे जाएँ, वहाँ पे कोर्स है, उसको जाके देख लें, बहुत अच्छी तरीके से आपको समझ में आएगा, ठीक है। और आप एक डॉक्यूमेंट, ये चार्ट लिस्ट है डॉक्यूमेंट का, तो जो भी डॉक्यूमेंट लिस्ट है इसका एक चार्ट दो निकाल लें, एक सेंटर के अंदर और सेंटर के बाहर, दोनों जगह ज़रूर लगा दें आप इसको, दो पेजेस में आता है दोनों, ताकि कस्टमर को समझ में आए, है ना, बार बार आपसे पूछे नहीं। एक तरह से ये बैनर है, ये भी एक ए फोर प्रिंट में निकाल लें, एक दो निकाल लें, दोनों अंदर बाहर लगा दें। CC Aadhaar demographic update centre है, इसमें लिखा है कुछ दिक्कत होती है इस पर कॉल करें और सी टी I D को मेल करना होता है, ठीक है। और रजिस्टर बता दिया गया है, ये सीसी की तरफ से बैनर पोस्टर दिए जाते हैं, उसको आप प्रिंट करवा लें, है ना, बैनर यानी कि फ्लैक्स बोर्ड में, और उसको अपने सेंटर के बाहर लगवा दें आप, ठीक है। तो ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव नॉलेज के साथ वीडियो था। हमने SureEase टीम ने सोचा कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन बता दी जाए, एक एक मेन मेन पॉइंट पे आपको ध्यान रखना है, क्योंकि वीएलईज इस बात का बहुत अच्छे से आप लोग ध्यान रखो, जितनी सीएससी यूसीएल में मेहनत करके आपको कराया जाता है ना, आप मेहनत कर रहे हो, साथ में सीएससी टीम खुद मेहनत करती है, क्योंकि सीसी का जो काम था ना, जो एक्चुअल में मैं आपको बताता हूँ, जो सीसी का काम, जो आधार का काम था वो प्राइवेट सेक्टर्स में था। वो क्या करते थे, जितने भी लोगों को एजेंसियां देते थे वो पैसे लेके एजेंसियां देते थे। सीएससी में अभी तक किसी से कुछ पैसे लेके नहीं दिए। पहले भी आधार का काम हो रहा था, सीएससी तो फ्री ऑफ कॉस्ट सीएससी के सेंटर, सीएससी के सेंटर मिल जाते थे, मतलब जो आधार का सेंटर और सीएससी के थ्रू। और जब यूसीएल है तब भी वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है, उसमें आपको इंश्योरेंस के लिए, एजेंट आईडी के लिए कोई पैसे नहीं देने हैं। आईआरसीटीसी का पहले हज़ार रुपये का था, बहुत पुराने पुराने विली ने वन थाउजेंड के क्या, अभी वो एक एक रुपये सौ सौ रुपये तक का दे रहे हैं, हंड्रेड हंड्रेड में। तो ये हर चीज़ों को वो कट कॉस्ट करते हैं। अभी यूपी की बात करें, अगर आप ई डिस्ट्रिक्ट की आईडी लेते हो जिसमें आय आय जाति निवास बनाना होता है, तो उसमें नौ नौ हज़ार रुपये। अगर हम बात करें आ, कुछ प्राइवेट कंपनियाँ थी अलग अलग एरियाज में, सीएमएस हो गया या व्यापम हो गया, व्यापम जन सेवा का, ये नौ नौ हज़ार रुपये, बारह बारह हज़ार, पंद्रह पंद्रह हज़ार लोगों से लिए हैं आईडी देने के लिए प्राइवेट वालों ने, है ना। बट सीसी ने किसी से एक रुपये भी नहीं लिया है। तो ये बहुत बड़े बड़े ध्यान से रहे। सीसी इसलिए कहती है आपको सपोर्ट करती है, आप काम करो ना, अच्छा करो, गलतियां मत करो, उसमें मिस्टेक करते हो तब जाके दिक्कत होती है, तो उसमें मिस्टेक नहीं करना है ना, खूब अच्छे से काम करो। मैं आपसे इसलिए कहता हूँ, आपसे कभी सीसी या आधार ये नहीं पूछेगा आपने इतना कम आधार कार्ड क्यों बनाया या इतना कम यूसीएल में अपडेट क्यों किया है, तो उसका एक रीज़न है, आप सही से काम करो, आपकी क्वालिटी पे देखी जाती है, क्वांटिटी पे डज नॉट मैटर। क्वांटिटी तो आप करोगे तो पैसे कमाओगे, मेरी बात सुनो आप, क्वांटिटी में मतलब जितनी ज़्यादा आप बनाओगे उतनी ज़्यादा आपको कमीशन आएंगे, सीसी को उतनी ज़्यादा उनको, उनको भी थोड़े शेयर्स जाते हैं, ठीक है, बट उनको आधार से कोई लेना देना नहीं, आधार यूआईडी वाले को कोई लेना देना नहीं उनसे।
बट अगर आप थोड़ा चेक करके सही से अगर बनाओगे आप, उसमें ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है तो एक्सेप्ट करो, नहीं है तो उसको बड़े प्यार से बोल दो नहीं जी, आप दोनों तरफ अंदर और बाहर दोनों तरफ ए फोर साइड में आप प्रिंट करके लगा दो। हमारे यहाँ आप जो भी रेजिडेंट आ रहा है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ही एक्सेप्ट किया जाएगा, आपको हैंड टू हैंड वापस कर दिया जाएगा। आप प्लीज़ व्हाट्सअप, ईमेल, मैसेजेस इस तरह से फोटो कॉपी ना लेके आएँ, ओरिजिनल अपने साथ कैरी करके ले आए, हार्ड कॉपी साथ लेके आए, काउंटर पर बैठे और साथ में लेके बैठे, हैंड टू हैंड आपको वापस कर दिया जाएगा। टाइम का ज़रूर ध्यान रखें, टाइम ज़रूर लिखते हैं उस, अब जैसे गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग टू नाइन टू सिक्स है तो आप कोशिश करें वहाँ पे लिखिए नाइन थर्टी, क्योंकि जब आप स्टार्ट करेंगे तो थोड़ा टाइम भी लग सकता है, कई बार मैप करने में टाइम लग जाता है, है ना, तो उसको ध्यान रखना है। तो आप नाइन थर्टी अपने यहाँ बाहर सेंटर के बाहर अंदर दोनों लिख दें कि भाई आधार का जो सेवा का जो टाइमिंग है, आधार सर्विसेज का जो टाइमिंग है डेमोग्राफिक अपडेट सेंटर का, वो हमारे पास रहेगा साढ़े नौ से, और आप छः बजे का गवर्नमेंट का टाइम है तो आप कोशिश करो पाँच बजे साढ़े पाँच बजे, आप छः बजे मत डाल देना। ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये हमारे सारे वेलीज क्या है ना, हमारी टीम पूरी जा जा के देखती है, समझती है, तो ये गलती मत करना आप लोग। वहाँ छः बजे लिख दोगे, कस्टमर आपको दो मिनट पहले पहुँच जाएगा, आपके पास मान लो दस कस्टमर बैठा हुआ है, एक कस्टमर का अगर अपडेटेड मोबाइल नंबर कर रहे हो तो नॉर्मल एक आपको यूसीएल के अंदर एक अपडेट में मिनिमम घड़ी देख के अगर आप फास्ट काम करते हो तो सेवन मिनट का टाइम लगता है, सबसे ज़्यादा स्कैनिंग में टाइम लगता है। फॉर्म फटाफट भर दो, प्रिंट में और स्कैनिंग में इसमें टाइम लगता है, तो आप सेवन मिनट टेन मिनट मान के चलो। तो अगर आपके पास दो मिनट बचा है, पाँच मानो दस, आधी घंटा भी आपके पास बचा हुआ है और कोई कस्टमर आ गया तो आपके पास दस लोग ऑलरेडी बैठे हुए हैं, कैसे काम करोगे? तो इसलिए आप कोशिश करना कि आप टाइमिंग जो है वो यूआईडी के हिसाब से जो है उसको थोड़ा आधी घंटा बढ़ा के लिख दो, नौ है तो आप साढ़े नौ का लिख दो, और जो क्लोजिंग का टाइम आप कोशिश करो पाँच साढ़े पाँच बजे का लिख दो, ताकि उतने बजे तक कोई कस्टमर आपके यहाँ एंट्री कर लेता है तो आप फिर उसको रोक के बैठा के आप काम कर सकते हो। आपका छः बजे का लास्ट टाइम है ना यूआईडी का, तो कोई टेंशन नहीं रहेगा, बट वो छः बजे आ जाएगा तब आपको प्रॉब्लम होगी, फिर बहस भी होगा आपसे, तो ये ध्यान रख लेना है, ठीक है। ये बहुत इन्फॉर्मेटिव नॉलेज के साथ था। ये वीडियो आपको कैसे लगी तो प्लीज़ अगर अच्छी लगी है तो आप ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन कर दें, और हमारे जितने भी लाइव हैं उस लाइव में प्लीज़ आप लोग आया करें। अपनी हम लोग डेली दो दिन तीन दिन हर वीक्स में दो चार दिन हमारी लाइव्स होते हैं, उस लाइव में हम प्रोडक्ट दिखाते हैं कि यूसीएल के लिए आधार यूसीएल में जो भी जीपीएस डिवाइसेज हैं और, अ, मंत्रा के जो फिंगर डिवाइसेज हैं, आयरिस डिवाइसेज हैं, वो सब हम आप लोग को genuine R D one, R D service के साथ वन ईयर की कंपनी वारंटी और पक्के बिल के साथ फ्री डिलीवरी चार्जेस, हम कोई लोग जीएसटी एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लेते। हम लोग हर डेली लाइफ में हम लोग आप लोगों को बताते हैं, समझाते हैं, ताकि आप लोग डिवाइसेस इधर उधर से ना लें। बहुत सारे बेलीज इधर उधर से जाके डिवाइसेस लेते हैं, पता लगता है उसमें आरडी सर्विस नहीं है, उसका होल्डर नहीं है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी प्रॉब्लम होती है, तो उसको ध्यान रखना है, वो गलतियाँ आपको नहीं करनी है, अपने डिवाइसेस सही लेने हैं और प्लीज़ कॉन्टैक्ट कीजिए हमसे अगर आपको इस तरह से कोई रिक्वायरमेंट होती है, श्योर हम लोग आपकी हेल्प करेंगे। यूसीएल से रिलेटेड किसी को लैपटॉप चाहिए तो हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हम आपको लैपटॉप आपके घर तक पहुँचा देंगे। प्रिंटर चाहिए, प्रिंटर के लिए कॉन्टैक्ट कर लें, फिंगर डिवाइसेज, आयरिस डिवाइसेज और और यूसीएल में वेरीफायर का जो स्टैंप है ना, उसके लिए कंफ्यूजन थी, वो भी हम लोग ने दूर कर दिया। आप हमारे पीछे जाके लाइव देख सकते हो, हमारे शॉर्ट्स देख सकते हो, उसमें हमने ऑलरेडी डाला हुआ है। जिन जिनको वेरीज को चाहिए वो अपना अपना ऑर्डर कर लें। और थैंक यू सो मच इतना सारा प्यार दिखाने के लिए, इतना सारा ट्रस्ट दिखाने के लिए। ये सब चैनल आपके लिए इतने ग्रोइंग कर रही है बिकॉज आप सभी लोगों का सपोर्ट है। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो रिलेटेबल लगती है, इन्फॉर्मेटिव लगती है, तो आप अपने फेसबुक के पेज पे जाके इसे शेयर कर दें, अपने व्हाट्सअप के सारे ग्रुप में शेयर कर दें और हमारे इंस्टाग्राम पे जाके हमारे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें और हमारे फेसबुक पे जाके हमें फॉलो कर लें। चैनल तो आप सब्सक्राइब कर ही देंगे। So thank you, bye bye and take care.